Hajipur के लिए पशुपति अरे चिराग भी दिख रहे टशन में, बीजेपी परेशान, विपक्ष फायदे में। लोकसभा चुनावों को देखते हुए बिहार में वैसे तो सभी सीटों पर राजनीतिक पार्टियों की तैयारी चल रही है, लेकिन सबसे ज्यादा सुर्खियों में है Hajipur और जमुई। खासकर बात Hajipur की करें तो इस सीट को लेकर तो पशुपति पारस और चिराग पासवान ने बीजेपी की भी धड़कनें बढ़ा रखी है। देखे तो कहीं ना कहीं बीजेपी को भी यह एहसास है कि Hajipur का फैसला करने में पार्टी को लोहे के चने चबाने पड़ सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि Hajipur के कारण पशुपति पारस और चिराग पासवान का एनडीए में भी भविष्य तय हो सकता है, क्योंकि बीजेपी इन दोनों में से किसी को खोना पसंद नहीं करेगी। इसलिए संभवतः बीजेपी Hajipur का फॉर्मूला तलाश करने में जुटी होगी। ऐसे में इस वीडियो में हम Hajipur को लेकर जारी तकरार की चर्चा करेंगे, और साथ ही इस पर भी चर्चा करेंगे कि क्या इससे महागठबंधन को फायदा हो सकता है। आपको बता दें कि एक तरफ चिराग पासवान का कहना है कि वो Hajipur से अपनी मां रानी पासवान को उम्मीदवार बनाना चाहते हैं, तो दूसरी तरफ पशुपति पारस भी अब Hajipur से लेकर जमुई तक चिराग पासवान को घेरने की तैयारी में है। अगर उनके हालिया बयान को देखें तो उन्होंने कहा कि अगर चिराग पासवान Hajipur सीट पर अपनी मां को उतारेंगे तो वो जमुई सीट पर चिराग के सामने उनकी बहन को उम्मीदवार बना देंगे। देखें तो पशुपति पारस ने ऐसा कहकर सिर्फ चिराग को ही नहीं बल्कि इशारों में बीजेपी को भी चेतावनी दी है। दरअसल बीजेपी ने बीते दिनों चिराग पासवान को एक तरह से रामविलास पासवान का असली उत्तराधिकारी मान लिया था। ऐसे में लोगों को पशुपति पारस के हाथों से Hajipur छूटता हुआ नजर आ रहा था, पर अब उन्होंने यह संकेत दे दिया है कि अगर चिराग पासवान ने Hajipur में खेल किया तो वो भी कई सीटों पर एनडीए के साथ खेल कर सकते हैं। वैसे चिराग पासवान खुद को मोदी का हनुमान बताते रहे हैं और उन्हें पूरा भरोसा है कि उनके राम उनसे Hajipur नहीं छीन सकते हैं। संभवतः इसी भरोसे के बाद वो औपचारिक रूप से एनडीए में शामिल हुए। वहीं उन्होंने तो कई बार ऐसा कहा है कि एनडीए में जब सीट बंटवारा होगा उसी वक्त Hajipur का भी फैसला होगा। उनके बयानों से उनमें कहीं ना कहीं ऐसा आत्मविश्वास झलक रहा है कि Hajipur उनसे नहीं छिन सकता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि पशुपति पारस तो Hajipur छीनने के बाद बीजेपी को अपनी ताकत दिखा सकते हैं, लेकिन चिराग पासवान ने तो पिछले विधानसभा चुनाव में ही अपनी ताकत एनडीए को दिखा दिया था। ऐसे में बीजेपी कम से कम चिराग पासवान के टसन से भिड़ने से परहेज करेगी।
ऐसे में पशुपति पारस और चिराग पासवान का Hajipur की मांग पर बीजेपी क्या फैसला लेती है, यह बड़ा सवाल है। वैसे बात Hajipur की करें तो इस सीट पर पिछले दो दशक में लोजपा के साथ साथ जदयू भी जीत का स्वाद चख चुकी है। चूंकि अब जदयू महागठबंधन का हिस्सा है, ऐसे में अगर पशुपति और चिराग के बीच जारी तकरार समाप्त नहीं हुई तो महागठबंधन इसको भुनने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। अगर Hajipur की जाति समीकरण की बात करें तो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यहां सबसे ज्यादा दो दशमलव सात पाँच लाख से ज्यादा मतदाता यादव जाति के हैं। वहीं लगभग दो दशमलव पाँच शून्य लाख पासवान हैं और दो दशमलव पाँच शून्य लाख राजपूत जाति के वोटर हैं। इनके अलावा एक दशमलव पाँच शून्य लाख के आसपास भूमिहार हैं। इसके बाद एक दशमलव दो पाँच लाख कुशवाहा वोटर भी हैं, जबकि कुर्मी और ब्राह्मण वोटरों की संख्या एक दशमलव दो पाँच लाख है। वहीं रविदास जाति के करीब अस्सी हजार वोटर हैं। वैश्य और बाकी जातियों के मतदाताओं की संख्या करीब दो लाख है। चूंकि Hajipur में अति पिछड़ी जातियों की संख्या भी अच्छी है, ऐसे में इनका चुनाव के नतीजे में अहम रोल रहता है। इस तरह Hajipur में एनडीए और महागठबंधन दोनों के लिए रास्ते खुले नजर आ रहे हैं। ऐसे में पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच जारी विवाद को बीजेपी सुलझा पाती है या नहीं, यह सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसी पर एनडीए का भी भविष्य तय होते नजर आ रहा है।